नेक्स्ट कॉलर पंकज कुमार यूपी से स्वागत है आपका नमस्कार बोलिए यह हमारे कमर में दर्थ रहता है कब से तकलीफ है यह यह लगबं 15 साल से है एज क्या है आपकी 27 बहुत कम उमर में आपको दर्थ और वो भी 15 साल से है यानि आदी उमर तो आपकी दर्थ में च दो कि मैं यह कहता हूं कि 15 साल में कौन सा इलाज होगा जो आपने नहीं किया अब मेरी एक दो बाते मान लीजे और एक दो इलाज भी बताता हूं जो आसान हो कर ले एक तो घर में यह वेस्टन टॉयलेट होना चाहिए अगर वजन उठाने का कोई काम है तो वजन उठाना बिल्कुल छोड़ दीजे और दवा के तोर पर कैसुल टी केर सुबह शाम ले सकते हैं और अगर घरली तोर पर कोई नस्का बनाना चाहें तो गौन सियाह आता है काला गौन कहते हैं इसे आदा गिराम सुबह आदा गिराम शाम खाएं लेकिन इन अकली बहुत मिलता है मिले तो असली मिले नहीं तो फिर नहीं लेना क्यूंकि यह आपके रोग के लिए सो ग्राम ही काफी है सो दो सु ग्राम भी मिल गया तो आदा आदा ग्राम खाने से अपने खतम होने से पहले यह इनसान को रोग बुक करने की सलाइयत रखता है नेक्स्ट कॉलर लठी शुकला जी, स्वागत हैं आपका जी नमस्कार सर, जी बताएगे अदर, जी नमस्कार सर मैं लठी शुकला बोलगा हूं, सर मुझे पखरी है किड्नी में, जी सर मतलब लेट किड्नी में दो पखरी तो, पीन इमेम और पाच इमेम की, थीक आपकी में मतलब हो गई थी अब बीस मतलब हुआ था मैं तो ट्रीटमेंट कल रहा था मेरा सर्जरी अ अ एलोपैसिक ले रहा था फिरब मैं एक साल थे ठीक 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 अच्छा दिक्छे बहुत زیادہ کیلسیم का استعمال से भी पत्री हो जाती है बहुत जादा बहार के खाने खाने से और मा के हाथ के खाने छोड़ने से भी पत्री हो जाती है याद रखें आज किल बच्चे मा का कम और बजार का खाना जादा पसंद करते है ठीक है? इसका निकलना भी आसान है जैतून का नमक आता है नमक जैतून या रसाइन जैतून या एस्टेक जैतून समझ लीजे ये सो ग्राम, दो सो ग्राम मिल जाए तो ले लीजे देखने में नमक, काने में नमकीन नहीं होता एक आदा किराम पानी में मिलाएं और इसमें एक नीबुनी चोड़ें, दिन में एक बार या दो बार पी लिया करें, पत्री पाओडर बनके निकलेगी, रेजारेजा करके, रेतारेता करके निकलेगी दर्द हो तो दर्द की दवा आप ले सकते हैं कोई मुमानियत नहीं है कोई मना नहीं है यह लेना शुरू करें और जब पत्री निकल जाए तब भी यह कभी कभी लिया करें ताके पत्री बनने की पिर्टी के लिए खतम हो जाए अगर यह लेते रहेंगे अज़ी नमस्कार जी नमस्कार अज़ी यह बहुत आसान इलाज है एक आता है कलोंजी का नमक कलोंजी जो हमारे किचन में होती इसका एसिटेक को कलोंजी का नमक कहते है नमक कलोंजी भी कहते हैं, रसायन कलोंजी भी कहते हैं, ये दो चुटकी रोजाना लें और पानी में मिलाकर इसको एक बार या दो बार बच्चे को पिलाये करें, बहुत जल्द बच्चे का ठीक होना उमकिन है. रजनी जी, राजिस्थान से स्वागत है आपका, हालो, हान जी, बोलिये, मैं हमें के पेरों में बहुत दर्द रहता है, कब से दर्द है, महिन अबर हो गया, और देंजनाट रेटी पेरों में, कट्टी वालरेशन होता है, एज क्या है आपकी, चालिश, ममी के दर्द एकी महीने से, बहुत जल्दी आपने फोन किया, अच्छी बच्ची की यही निशानी है, यह बहुत आसानी से ने छोड़ता, अगर आप चाहें, तो इसे आसानी से मुक्तिप पा सकती है, गौन सिया नाम का एक काला गौन आता है, गौन सिया हम अपनी लेंग से या जूस से, जैसा आप बहतर समझें, ख्यार रहें, यह पांच-दस दिन बाद फाइदा शुरू करता है, पांच-दस दिन तक मुझे कुछ शिकायत ना करें, और बहुत जल्द आपकी ममी को फाइदा होना मुम्किन है, आईए बात करते हैं, अगले कॉलर से, माया हमा बात करनी थी, जी माया जी, आप, आदा माया जी, आदा माया जी, मुझे ना, यह घुटनों में दरद है, लेकिन यह जो गोन शाय बजारा बताते हैं, तो मेरे ना तिजाब बहुत बदा, तो मैं गरंद चीज़ कुछ नहीं खा सकती, ठीक है, और देखी, यह गरं भी नह की न गरं न ठंडा, बीच का है, और इसको गरं मजाज वाले भी खा सकते हैं, और ठंडे मजाज वाले भी खा सकते हैं, इसकी खुराक 517 gram है, इसे जादा नहीं सकते हैं, जादा नहीं सकते हैं, आप लेनीजिए, अगर असली मिल जाए questions, मिल जाए 100-200 gram नकली बहुत मिलता है और खाना शुरू करें और वेस्टन ट्वालेट का यह प्रियोग करें तो आपको फाइदा मुबकिन है यूपी से गौरे जुड़ गई है हमारे साथ स्वागत है आपका जी नमस्कार जी मैं हमें हाकीम ताव दिबाद करने से जी गौरी जी आदाब जी नमस्ते साथ जी आदाब जी आदाब जाही आपके लिए पूछना था जाही हो गई है इसे लिए फे जी ठीक है गोरी आपका नाम गोरी भी भी सित्ती है या आपका नाम गोरी है जी से रोड़नें आएंगे अच्छा कोई बात नहीं, अगर आप गो रही हैं तो जाहियां बहुत बुरी लगती होंगी, मैं ये सोचकर आप से सवाल कर रहा था, कोई और मेरे दिमाग में बात नहीं, तो जाहियों का अच्छा इलाज है, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, आप करें और कुरिया आप अगर रईस हैं तो नारियल पानी मिला कर प्या करें आपकी यह शिकायत बहुत जल्दी दूर होगी और आपके बाल भी बहुत अच्छे होंगे, सुन्दरता में भी बहुत बड़ा फर्क पड़ेगा, आपकी चभी में बहुत बड़ा फर्क पड़ेग यह मेरा आजमाया नुस्का है, मैं खुद आज भी लेता हूँ, आप मेरी बाल देख रहे हैं, औरिजनल हैं सब कुछ, बुड़े आजमी के बाल इत्ते नहीं होते हैं, लेकिन यह मैंने आपको अपना नुस्का शेयर किया है, आप चाहें तो दूसरों से भी शेयर कर सकते है अग्स्का शेयर गुजरत से नूर जहां शागत है आपका? मेरे दवाएं यहां से जो इसेंदर तकली थी नसों में, और संबर रहे हैं, तो यहां से दवाएं मंगा, इसे चालू और अरक्त पड़ गया है, और मुझे बच्चे दानी के अंदर चार एमें की घृतान है, तो इसके लिए में सूछना था। कौन सी दवा लिए आपने दर्द के लिए? टी केर, इसे तीन-चार महीने मत छोड़िएगा आप, अगर पूरा फाइदा आप चाते हैं, एक ही महीने में कोई छोड़ देता है, तो फिर दुबारा से लोटके आ सकता है, और अगर बच्चे दानी में किसी के गांट या कुछ है, तो एक अच्छा नुस्का है, आप समझ लें, अलोवीरा का सिर्का आता है, सिर्का अलोवीरा, वो दो-तीन चमच रात को एक गिलास में डालें, उसमें एक चुटकी खाने का सोड़ा डालें, एकदम ज़ाग से उठेंगे, तो ज़ाग खतम होने से पहले इसे पानी डा और यह पी लिया करें रात को सोते समय, एक बार, तो आपके इन तकलीफों का भी ठीक होना मुम्किन है, आईए बात करते हैं कुछ और कॉलर से, स्वागत है आपका, नमस्कार जी, नमस्कार दिब्या जी, बताईए सवाल, मैं मुझे PCOD है, ठीक है, एज आपकी, मेरी एज 28, 28 जी जब तक टेवली चलती हैं, तब तक मेरा पीरेट आता है, बनहां बंद हो जाता है, ठीक है, ठीक है, तायराइट की वो जो टेबलेट आप खाते हो वो खाते रहें और एक बड़ा भरोसे का नस्था है मेरे मैं जिसको भी बताता हूँ उसको फायदा होता अगर वो यानि लगातार ले एक तो यह कि वो गोली भी लेनी जो आप लेते और धनिया लेना 300 ग्राम 300 ग्राम धनिया औ सो ग्राम आमला यह सब सूकावा मिलता है ना सूकावा आमला और सो ग्राम मेति मेति का दाना और सो ग्राम गौन मोरिंगा तीन सो ग्राम धनिया आमला सो ग्राम मेति सो ग्राम सो ग्राम गौन मोरिंगा सफेद वाला लेना गौन मोरिंगा सफेद याद रखे इसको आप को अच्छा लगेगा कि आपका थायरेट काबू में आता जा रहा है और साथ महीने में आपकी वह गोली छूट जाएगी जो आप पहले से खा रहे हैं और उसके बाद यह नुसका भी छूटना मुम्किन है आपका PCOD में भी फाइदा मुम्किन है यूपी से अगली कॉलर है अ तो समय नहीं पारे पताओ कि यह प्रावलम में जब मजबंड में स्वोते हैं तो पूरी बोड़ी का दर्द पंजे में जाता एएज क्या है आपकी जी 24 एज है मारी ठीक है आज पता नहीं क्यों बहुत कम में बच्चें के भी दर्द की शिकायत है यह बच्चे ठीक बहू शाम या एक ही खुड़ा के लिया करें तो भी चलेगा दो बार लें तो फिर ठीक है लगातार लें और इससे आपको फाइदा होना मुम्किन है खाने के बाद लेना है और आपको दूसरे लेना है ठीक है काने के बाद दूसरे के अपको रोग मुक्स होना मुम्किन है अगले क साथ से बात कराईए? इयादव साथ आदब बताएव क्या सवाल है? जी मैं ही तो हूँ आपके सामने मुझे नि पहचाणते है आप बताएव क्या सवाल है? चश्मा लगाने ये जी आदब बताएव साथ हाँ यह जो है मेरी उमर 45 है जी जी तो कुछ शूगर का मुझे जो है थोड़ा परिशानी है ठीक है पूरी बात करिए 45 ठीक है अब टीवी पे आप सुनते रहे हैं आपका टीवी की आवाद बहुत ज्यादा है यह तो अच्छा हुआ आपका सवाल आ गया हुमर के साथ और आ आपको देखिए शुगर के लिए आदमी को एक घंटा पैदल जरूर चलना चाहिए धूप में ठीक है अगर चल नहीं सकते तो बैठना जरूर चाहिए धूप में और सामने से नहीं बैठ सकते तो पीट करके बैठिए सूरज की पांच बार गरम पानी पीना जरूरी है और जैतून का सिरका तीन चमश दिन में तीन चमश रात में छोटे चाय के चमश पानी मिला करें आप पूरी पुरा जीवन सुरक्षित गुजार सकते हैं आपकी शूगर आपको कुछ नहीं बिगाड़ पाएगी और लेकिन दवा वह भी लेते रही जो आप लेते हैं और इसे जी नमारे मेडम जी नमारे में तो मैं शुगर जैतून का सिरका खटा राता है वो पीना जरूर है क्या इस बिमारे में ठीक है और क्या सावाद क्योंकि वो खटा राता है ना जैतून का सिरका तो मुझे पी सकता हूं क्या मैं आपको खटे से कोई परिशानी है क्या वो मुझे आरे पोजिटिव होना गठिया की तकलिव है सर ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा पी सकते हैं आप यह आरे पोजिटिव क्या होता है मैं समझ खोए आरे पॉजिटिव हमारा जो हमार जिसम में एक फाउज है जो हमारी हफाज़त करती है, हमारी सुरक्षा करती है, किसी वज़ा से ये फाउज हमारे उपर हमला करने लगती, हमारी बोडिव इसका काम है, बाहर से आनेवाले ब्रेक्टेरिया को खतम करना तो ये हमारे उपर हमला करने लगती इसकी वज़े से हम आरे पोजेटिव रूमोटाइट आर्थराइटीज कहलाता है तो अब ले तो सकते हैं कोई परशानी हो तो मत ले ना थोड़ा सा चेक करके देख लें वैसे ले सकते हैं आप ये के लोगों को कोई नुकसान दे सकता है और महराज से आप बोल रहे हैं शिवाजी और वहां के लोग मचली बहुत काते हैं और वहां मचली काने से जिसम अच्छा ताकतवर और गरम रहता है गरम मजजज के हो जाते हैं गरम प्रिवर्टी के हो जाते हैं जिन लोगों को खांसी, कफ, बलगम, चीके नहीं होता तो आप ले सकते हैं बहुत शुक्री आपके फोन का